हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम पढ़ने वाले हैं एक नया chapter that is name admission of a partner. अब हम एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं आज, और ये चैप्टर बोर्ड के एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी बच्चे इसको देख रहे हो क्लास, नोटबुक निकालो, अच्छे से समझना पूरा का पूरा चैप्टर। चैप्टर का नाम है Admission of a partner, ठीक है। वेटेज की बात करूं क्लास तो लगभग, अ, एट टू टेन मार्क्स का वेटेज कवर करता है ये, आमतौर पे एट टू टेन मार्क्स का। और Admission of a partner काफी बड़ा चैप्टर है, तो इसकी कई सारे पार्ट आएंगे, तो आप इन सारे पार्ट्स को लाइन बाय लाइन देखना। आज इसका पहला पार्ट है और आपको बिल्कुल डिटेल में शुरू से समझाऊंगा इसके अंदर। देखो, सबसे पहली बात, किसी भी नए पार्टनर को एडमिट करने के लिए, किसी भी नए पार्टनर को एडमिट करने के लिए आपको हंड्रेड परसेंट कंसेंट चाहिए होती है बाकी सारे पार्टनर से। यानी कि अगर आपके बिजनेस में दस पार्टनर है, आप इलेवेंथ नंबर के पार्टनर को एडमिट करना चाहते हो, तो बाकी दस के दस अगर हम बोलेंगे तभी नया पार्टनर बिजनेस में आ पाएगा, अदरवाइज नया पार्टनर आप बिजनेस में ऐड नहीं कर पाओगे। किसी भी नए पार्टनर को बिजनेस में आप ऐड तब तक नहीं कर पाओगे जब तक पुराने सारे पार्टनर सहमति ना दे दें। दूसरी बात, आप नए पार्टनर को क्यों एडमिट करना चाहते हो? आप नए पार्टनर को एक्स्ट्रा कैपिटल के लिए एडमिट करना चाहते हो कि आपको एक्स्ट्रा पैसा मिल जाए, आप इसलिए नए पार्टनर को एडमिट करना चाहते हो। क्लियर है यहां तक? अब मान लेते हैं कि ए और बी दो पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है थ्री रेशियो टू, यानी कि थ्री बाई फाइव और टू बाई फाइव। ये सी को एडमिट करना चाहते हैं वन बाई फोर्थ शेयर के लिए, तो यानी कि सी को पूरे फर्म का जो प्रॉफिट है उसका वन बाई फोर दिया जाएगा। सी को हम लोग क्या बोलते हैं? सी को हम लोग नाम देते हैं न्यू पार्टनर या इनकमिंग पार्टनर, न्यू कह लो या इनकमिंग पार्टनर। सी जो है एक नया पार्टनर है या आप कह सकते हो इनकमिंग पार्टनर है। तो जब सी बिजनेस में आएगा वन फोर्थ के लिए, तो ए और बी को कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, अपने शेयर से कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। जो प्रॉफिट, जो मुनाफा पहले ए और बी बांटते थे, अब वही प्रॉफिट को ए बी सी तीनों बांटेंगे, तो ए बी को कुछ ना कुछ देना पड़ेगा, किसको? सी को। इसीलिए ए और बी बन जाते हैं सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स। ए और बी को हम क्या बोलेंगे? सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स, या आप इनका नाम दे सकते हो ओल्ड पार्टनर्स। तो ए और बी ओल्ड पार्टनर्स हैं या सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है, और ए और बी की सहमति से सी जो है, नया पार्टनर जो है, वो बिजनेस में एडमिट होगा। सी कुछ एक्स्ट्रा पैसे लेके आएगा, इसलिए सी को एडमिट किया जाता है, या फिर सी के पास कोई अच्छा टैलेंट है जो हमारे बिजनेस को ग्रो कर सकता है, अच्छी नॉलेज स्किल्स है, इसीलिए हम सी को, या गुडविल अच्छी है उसकी, तो हम सी को बिजनेस में एडमिट करते हैं।
तो अब हमें इस चैप्टर में सीखना है कि कोई भी नया पार्टनर अगर बिजनेस में एडमिट होगा तो उसकी अकाउंटिंग किस तरीके से की जाएगी। समझ रहे हो बात को? पैसा वो लेके आएगा, ये लोग सेक्रीफाइस करेंगे उसके लिए, क्या-क्या शेयर उसको देंगे, ये सारी चीजें हम इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर, थोड़ा सा बड़ा जरूर है क्योंकि वेटेज ज्यादा है, बुक में भी आपको 100 प्लस क्वेश्चन मिलेंगे इसके। तो हम काफी सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे line by line, step by step. पूरा का पूरा लगभग इसके 10 पार्ट बनेंगे, उन सारे पार्ट्स को या उससे ज्यादा एक दो कम भी हो सकते हैं, अभी बने नहीं है, तो जितने भी पार्ट्स बनेंगे उनको अच्छे से देखना, पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। चलो अब हम इस चैप्टर कंटेंट की बात करते हैं कि हम इसके अंदर क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला हम इसके अंदर पढ़ेंगे टॉपिक अपना कैलकुलेशन ऑफ न्यू रेशियो। देखो पहले जो प्रॉफिट शेयरिंग था वो ए बी सी था, ए बी के बीच था, अब वही profit sharing A B C के बीच आएगा। तो ए बी सी की जो नई रेशियो होगी वो हम सीखेंगे अभी, calculation of new ratio and sacrificing ratio. पुराने पार्टनर कितना सेक्रीफाइस कर रहे हैं उसके हिसाब से कौन कितना सेक्रीफाइस करेगा सी के लिए, उसको कैलकुलेट करने के लिए हम रेशियो सीखते हैं, सेक्रीफाइसिंग रेशियो। तो calculation of new ratio and sacrificing ratio पहला टॉपिक होगा। दूसरा टॉपिक हम पढ़ेंगे जर्नल एंट्री। इसमें काफी सारी एंट्रीज होती हैं, वो सारी की सारी एंट्रीज पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे हिडन गुडविल की कैलकुलेशन की हिडन गुडविल कैसे कैलकुलेट किया जाता है। फोर्थ पार्ट के अंदर हम पढ़ेंगे इसमें treatment of accumulated profits, treatment of accumulated profits and loss, treatment of accumulated profits और लॉस। और हम इस फिर पढ़ेंगे revaluation account, revaluation account, capital account, partners के एंड बैलेंस शीट। ठीक है, ये सारी चीजें हम लोग इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। New ratio, sacrificing ratio, entries, hidden goodwill, treatment of accumulated profit and losses और revaluation account, partners capital account, balance sheet. ये पूरा टॉपिक हमारा इस पूरे चैप्टर में रहने वाला है। तो आज हम शुरू करेंगे अपना सबसे पहला topic, calculation of new ratio and sacrificing ratio. ठीक है, आप वीडियो पॉज करके नोट कर सकते हो साथ साथ में। तो सबसे पहला कंटेंट हम डाल देते हैं इसके अंदर, calculation of new ratio and sacrificing ratio. पुराने पार्टनर्स नए पार्ट, नए पार्टनर के लिए कुछ ना कुछ शेयर सेक्रीफाइस करेंगे, that is called sacrificing ratio. और न्यू रेशियो का मतलब क्या है, जब एबीसी तीनों की रेशियो को मिलाकर एक रेशियो बनाई जाएगी तो वो कहलाएगा आपका न्यू रेशियो। ठीक है, थोड़ा सा न्यूमेरिकल एग्जांपल लेते हैं, फिर हम आगे इस टॉपिक को डिटेल में समझेंगे। मान लेते हैं हम लोग कि दो पार्टनर्स हैं, ए और बी इनकी रेशियो है three ratio two, three by five, two by five, और इन्होंने प्रॉफिट कितना कमाया आमतौर पे एक लाख रुपए, दोनों में बढ़ जाएगा तो दोनों में एक लाख कैसे बटेगा, एक लाख का थ्री बाई फाइव बनेगा सिक्सटी थाउजेंड, एक लाख का टू बाई फाइव बनेगा फोर्टी थाउजेंड। अब इन्होंने सी को एडमिट कर लिया वन फोर्थ शेयर के लिए, कितने के लिए, वन बाई फोर्थ शेयर के लिए। तो अभी आपका जो प्रॉफिट एक लाख का है उसमें से सबसे पहले आप सी को वन बाई फोर दे दोगे, जो कि कितना बनेगा बताओ जरा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। सी को दे दिया आपने, भाई सी तुम ले लो, पच्चीस हजार तुम ले लो। अभी बचे कितने आपके पास, सेवेंटी फाइव था। आपने किया क्या, सी को आपने उसका हिस्सा दे दिया। अब जो बचा सेवेंटी फाइव थाउजेंड वो किसमें बटेगा, वो ए और बी में बटेगा। तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड का थ्री बाई फाइव अगर आप कैलकुलेट करोगे सेवेंटी फाइव थाउजेंड का, तो आपको मिलेगा कितना, फोर्टी फाइव थाउजेंड, और ये बन जाएगा आपके लिए थर्टी थाउजेंड ए और बी का, ठीक है। यानी कि सेवेंटी फाइव का थ्री बाई फाइव किया आपने, सेवेंटी फाइव का टू बाई फाइव किया, ए बी का आंसर आ गया यहाँ पे। अब आप एक काम करो, देखो पहले उनको कितना मिल रहा था ए और बी को, पहले मिल रहा था सिक्सटी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड, अब कितना मिल रहा है forty five thousand, thirty thousand B को और सी को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। देखो ए का और बी का शेयर कम हो गया, ए का शेयर कितने से कम हो गया पंद्रह हजार से, बी का शेयर कितने से कम हो गया दस हजार से। इन दोनों ने सेक्रीफाइस किया तभी तो सी एडमिट हुआ ना पच्चीस हजार से। अरे बात समझ, समझ में क्लास आएगी तो एक लाइक जरूर करना वीडियो पे, अच्छे से पूरा चैप्टर चलने वाला है। ओके चलो, तो ए और बी ने पंद्रह हजार ए ने सेक्रीफाइस किया, बी ने सेक्रीफाइस किया तीस हजार, तो दोनों ने मिला के, सॉरी बी ने सेक्रीफाइस किया टेन थाउजेंड, दोनों ने मिला के पच्चीस हजार रुपए सी के लिए सेक्रीफाइस किया, तभी सी एडमिट हो रहा है। इसीलिए ए और बी को क्या बोलते हैं हम लोग, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। अब ये हमने एक न्यूमेरिकल कैलकुलेशन किया, अब इसी को शेयर से, रेशियो से कैलकुलेशन कैसे करेंगे वो देखो आप। Calculation of new ratio and sacrifice ratio. तो नई रेशियो निकालने के तीन अलग-अलग केस होते हैं। नई रेशियो को कैलकुलेट करने के लिए हमने पूरे के पूरे टॉपिक को तीन अलग-अलग केस में बांट दिया है। पहला केस जो है हमारा वो है सिंपल या नॉर्मल केस। फर्स्ट केस जो है वो सिंपल या नॉर्मल केस है। दूसरा केस हमारा क्या है, सरेंडर, सरेंडर या गिब्स, ठीक है। तीसरा केस हमारा है एक्वायर या टेक, ठीक है। सरेंडर मतलब दे देना कि भाई ए और बी अपना हिस्सा सरेंडर कर रहे हैं किसके लिए, सी के लिए। और एक्वायर का मतलब सी अपना हिस्सा ले रहा है किससे, ए और बी से। देखो बातें दोनों में सेम है, सरेंडर किसके पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, जो दे रहा है, और एक्वायर किसके पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, जो ले रहा है। तो अब हम इसमें एक एक करके सारे केस समझते हैं। सबसे पहले सिंपल केस की बात करते हैं। सिंपल केस के पीछे एक रूल भी है, आप ध्यान रखना। इन सिंपल केस, मैं आगे लिखो, अभी आगे भी समझाऊंगा आपको। In simple case, simple या normal case, old ratio, old ratio is equal to sacrificing ratio. अभी मैं क्वेश्चन भी कराऊंगा। सिंपल केस में जो ओल्ड रेशियो होता है वही सेक्रीफाइसिंग रेशियो के बराबर होता है। अब ये ट्रिक है, ओल्ड ही सेक्रीफाइसिंग के बराबर है। अब कैसे होता है हम चेक भी कर लेंगे। तो सबसे पहले सिंपल केस समझते हैं। अच्छा सर पता कैसे चलेगा कौन सा सिंपल केस है, कौन सा सरेंडर केस है, कौन सा एक्वायर केस है? तीनों में ही हमें नई रेशियो और सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालना है। तो देखो स्टूडेंट्स, सिंपल केस में आपको सिर्फ ए और बी का शेयर दिया होगा और सी कितने के लिए एडमिट हो रहा है ये दिया होगा, और कुछ नहीं दिया होगा। सरेंडर केस में सरेंडर किया है वो लिखा होगा, एक्वायर केस में एक्वायर किया है वो चीज लिखा होगा। सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला आप लिख लो, sacrificing ratio is equal to old ratio minus new ratio. Sacrificing ratio का फॉर्मूला है सन बेटा, सन, ओल्ड माइनस न्यू। सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला क्या है? Old ratio minus new ratio. अभी तो किया आपने, देखो ओल्ड में कितना मिल रहा था साठ हजार, नए में कितना मिल रहा है पैंतालीस हजार। तो अगर हम साठ में से पैंतालीस घटा दें तो पंद्रह हजार उसका क्या आ जाएगा, सेक्रीफाइसिंग शेयर आ जाएगा। ठीक है, तो सेक्रीफाइसिंग कैसे पता चलेगा? तुमको पहले कितना मिल रहा था साठ हजार, अब कितना मिल रहा है पैंतालीस हजार, तो तुम्हारा कम कितना हुआ, कितना सेक्रीफाइस किया तुमने पंद्रह हजार। ठीक है, तो सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला क्या हो गया बताओ जरा, old ratio minus new ratio. Sacrificing ratio is equal to old ratio minus new ratio. Done, यहां तक हो गया। अब हम क्वेश्चन देखते हैं, इसके क्वेश्चन फटाफट। ये क्वेश्चन क्लास आपको मिल जाएगा अ, हमारे टेलीग्राम चैनल पे, सुनील पांडा ट्वेल्थ कॉमर्स। ठीक है, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहां पे आप सर्च करो सुनील पांडा ट्वेल्थ कॉमर्स, पूरा सर्च कर देना, आपको मिल जाएगा। वहां पे ये वीडियोस भी मिल जाएंगे आपको और ये नोट्स भी आपको मिल जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? चलो, calculation of new ratio and sacrifice, पहला पॉइंट, पहला क्वेश्चन, एक्स वाई जेड पार्टनर्स है, इनकी रेशियो जो है वह है फाइव थ्री टू। इसे पढ़ने के बाद किसी भी किताब से कोई भी क्वेश्चन बना सकते हो। ओके, फाइव थ्री टू रेशियो है, उन्होंने किसको एडमिट कर लिया, ए को एडमिट कर लिया वन फिफ्थ शेयर के लिए। आपको नई रेशियो निकालना है। क्या इस क्वेश्चन में कुछ भी और इंफॉर्मेशन दिया है, कौन कितना सेक्रीफाइस, अ, मतलब कि, अ, फ-, सरेंडर केस, एक्वायर केस, ऐसा कुछ लिखा है क्या? नहीं लिखा। सिर्फ ओल्ड रेशियो दी है और नया पार्टनर कितने के लिए एडमिट हुआ है ये दिया हुआ है बस आपको, और कुछ भी नहीं दिया हुआ है। तो देखो इसकी कैलकुलेशन हम कैसे करते हैं। ठीक है, चलो पहला क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन नंबर वन, क्वेश्चन में लिखा है कि एक्स वाई जेड तीन पार्टनर्स हैं और इनकी रेशियो है five plus three plus two, यानी कि five by ten, three by ten, two by ten, और इन्होंने ए को एडमिट कर लिया है कितने के लिए, वन बाई फाइव शेयर के लिए। अब करना क्या है, let the firm, let the new firm, देखो जब भी मैं न्यू फर्म बोलूंगा यानी कि एक्स वाई जेड और ए चारों को मिला के नई फर्म बनेगी। Let the new firm share of profit, new firm total share of profit be one, ठीक है। तो हमने नए फर्म की प्रॉफिट को वन मान लिया। वन में से सबसे पहले ए को दे दो आप, देखो नया पार्टनर को पहले दे दो आप, वन में से नए पार्टनर को वन बाई फाइव दे दो, तो कितना बचेगा, वन में से वन बाई फाइव जाएगा तो फोर बाई फाइव। ये फोर बाई फाइव किसका है, ये फोर बाई फाइव है एक्स का, वाई का और जेड का। तो नए फर्म की प्रॉफिट को मैंने क्या मान लिया, वन मान लिया। इस वन में से नए पार्टनर को दे दिया वन बाई फाइव, हर क्वेश्चन में ऐसे ही करना है, तो बचेगा कितना, फोर बाई फाइव। अब ये फोर बाई फाइव किसका है, एक्स वाई जेड का। तो एक्स को कितना मिलेगा, इस फोर बाई फाइव का फाइव बाई टेन मिलेगा। वाई को कितना मिलेगा, इस फोर बाई फाइव का थ्री बाई टेन मिलेगा। जेड को कितना मिलेगा, इस फोर बाई फाइव का टू बाई टेन मिलेगा। और ए का है कितना, ए का तो है वन बाई फाइव, ठीक है, ए का कितना है वन बाई फाइव। तो इस चारों की रेशियो को इकट्ठा जब हम बनाएंगे तो आ जाएगा इसका आंसर। तो यहाँ पे देख लेते हैं, ट्वेंटी अपॉन फिफ्टी आ गया, ट्वेल्व अपॉन फिफ्टी आ गया, एट अपॉन फिफ्टी आ गया। सर इसके नीचे तो पांच है, लेकिन रेशियो में सबके डिनोमिनेटर सेम होने चाहिए। तो इस पांच को पचास कैसे बनाएंगे, ऊपर भी पांच से मल्टीप्लाई, सॉरी ऊपर भी दस से मल्टीप्लाई, नीचे भी दस से मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा टेन अपॉन फिफ्टी। तो इनकी रेशियो क्या बनेगी, twenty ratio, twelve ratio, eight ratio, ten. ये आ गई चारों की रेशियो। इसको सर छोटा कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। आप इसे छोटा करोगे तो ten ratio, six ratio, four ratio, five, ये इस क्वेश्चन के आगे नई रेशियो। ओके, तो रिपीट करता हूं कैसे निकाला है, फटाफट देख लो। पूरे फर्म की प्रॉफिट को माना वन, वन में से पहले नए वाले को दे दो, जो बचेगा वो पुराने पार्टनर में उन्हीं के रेशियो में बांट दो, फिर चारों को इकट्ठा लेके एक रेशियो बना दोगे तो ये आ जाएगा न्यू रेशियो। ओके, अब सेक्रीफाइसिंग का तो फॉर्मूला आपको लिखवा दिया था, तो निकाल लेते हैं सेक्रीफाइसिंग Ratio। वीडियो पॉज करके आप नोट कर सकते हो, ठीक है। सेक्रीफाइसिंग Ratio एक बार ना आए दोबारा भी देखना। देखो मेहनत शुरू में थोड़ी ज्यादा होती है, लेकिन आपको ऐसे समझा दूंगा, मजा आपको आ रहा होगा अभी तक आप देख रहे हो तो एंड तक समझ आएगा, डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैं हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। Old ratio minus new ratio, लेकिन कमेंट जरूर करो यार कि आपको कैसा लग रहा है, बिकॉज आपका कमेंट ही मुझे फोर्स करता है ज्यादा से ज्यादा वीडियो बनाने के लिए। Sacrificing ratio is equal to old ratio minus new ratio. तो अब सेक्रीफाइस तो पुराने ही पार्टनर करेंगे ना, एक्स वाई जेड, पुराने ही पार्टनर सेक्रीफाइस करेंगे, एक्स वाई और जेड। तो एक्स का ओल्ड कितना है बताओ जरा, ओल्ड था five by ten, three by ten और टू बाई टेन। और इनका जो न्यू शेयर था वो कितना आ रहा है, देखो न्यू कितना आ रहा है, ten plus six, sixteen plus four, twenty five. ये सबके नीचे कितना आ रहा है, ट्वेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है। तो ये आएगा ten by twenty five, six by twenty five और four by twenty five, old minus new. तो यहाँ पे एलसीएम कितना आएगा, इसका एलसीएम दस और पच्चीस का कितना एलसीएम आएगा, पचास आएगा, ठीक है। टेन फाइव जा ट्वेंटी फाइव, इस तरीके से ट्वेंटी फाइव अपॉन फिफ्टी, ये भी आएगा फिफ्टी, एलसीएम आएगा इसका fifty, fifteen minus twelve, three by fifty, और ये भी आएगा फिफ्टी, Ten minus eight two by fifty. सबके नीचे फिफ्टी है तो रेशियो क्या बनेगा, five ratio three ratio two. तो आपने क्या देखा यहाँ पे, आपने क्या देखा कि जो ओल्ड रेशियो था, जो ओल्ड रेशियो था सेम टू सेम वही रेशियो क्या आ गया, सेक्रीफाइसिंग Ratio. क्यों? क्योंकि ये सिंपल केस है। तो सिंपल केस और नॉर्मल केस में जो ओल्ड रेशियो होता है वही हमेशा सेक्रीफाइसिंग Ratio के बराबर होता है। देखो लिखा है भी है यहाँ पे, in simple case, in simple case या normal case old ratio is equal to sacrificing ratio. Simple case और नॉर्मल केस में जो ओल्ड रेशियो होता है वही आपका सेक्रीफाइसिंग Ratio होगा। हमेशा नहीं, हमेशा नहीं, सिर्फ और सिर्फ सिंपल केस में ही ओल्ड रेशियो जो है वो सेक्रीफाइसिंग Ratio के बराबर होता है। क्लियर है यहां तक? तो इस तरीके से क्वेश्चन हमने निपटा दिया है। अब हम लोग और क्वेश्चन चलते हैं। देखो किसी को स्लो लग रहा हो तो वो स्पीड बढ़ा देना, यहाँ पे ऑप्शन होता है यूट्यूब में कि आप स्पीड फास्ट कर सकते हो, 1.25 या 1.5 की स्पीड से पढ़ लो। जिसको लगता है कि स्पीड कम है, सर की स्पीड ज़्यादा है, वो वहां से कम कर सकते हो, बट मैं आपकी एक आइडेंटिकल स्पीड से आपको पढ़ा रहा हूँ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो फटाफट आ जाओ। एक्स एंड वाई, एक सेकंड, ये कहाँ पहुंच गए, नेक्स्ट पे देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, ये रहा। ए बी इक्वल पार्टनर्स है। अच्छा इक्वल पार्टनर्स मतलब ए बी का रेशियो क्या है, वन रेशियो वन। और अगर आपको ए बी का रेशियो नहीं भी दिया होगा, नहीं भी दिया होगा ए बी का रेशियो, तो क्या मानोगे आप, इक्वल मानोगे, यानी कि वन रेशियो वन। उन्होंने दो पार्टनर को एडमिट किया, सी और डी, एज वन बाई फाइव और one by six share respectively. Calculate new ratio. अब फटाफट इसे आप अपने आप कर लेना, बहुत ही सिंपल है, और कमेंट में आंसर जरूर बता देना इसको करने के बाद कि क्या आंसर है सब लोग। तो अब करना क्या है, पूरे फर्म की प्रॉफिट को वन मानना है, उसमें सी का हिस्सा घटा देना वन बाई फाइव, डी का हिस्सा घटा देना वन बाई सिक्स। अब जो बचेगा यहाँ पे, जो भी बचेगा उसको बांट देना किसमें, ए और बी में। वो किसका है बताओ जरा, ए और बी का। और कैसे बटेगा, इक्वल, इक्वल मतलब वन वन, इक्वल का मतलब होता है वन वन, यानी कि हाफ हाफ, one by two, one by two, ठीक है। इक्वल का मतलब दोनों का बराबर है वन वन। अगर आप टू टू भी लिखते, लिखते हो तो भी कट के वो वन वन ही आ जाएगा, थ्री थ्री लिखोगे तब भी कट के वो वन वन आ जाएगा। तो वन रेशियो वन जो है वो उसका बढ़ जाएगा। तो वन में से घटाना पहले वन बाई फाइव, पहले वन बाई सिक्स, फिर जो बचेगा, देखो अभी जो क्वेश्चन मैंने वन कराया उसमें एक ही पार्टनर था एडमिट, इसमें दो पार्टनर एडमिट है, जैसे एक का किया वैसे ही दूसरे का भी कर देना। ओके चलो वो आप अपने आप करना, कमेंट में जरूर बताना सब लोग कि क्या आ रहा है आंसर, नहीं आएगा तो मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस भी कर लूंगा। चलो थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। ए और बी पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है टू, थ्री रेशियो टू। उन्होंने एडमिट किसको किया है, सी को, कितने के लिए, वन शेयर के लिए, वन बाई फोर शेयर के लिए। और लिखा है कि A B decide to share equally in future. अच्छा ये नई रेशियो नहीं है, क्योंकि नई रेशियो किसकी होती है, ए बी और सी की। और यहां क्या लिखा है कि ए और बी ने डिसाइड किया है कि वो इक्वली फ्यूचर में शेयर करेंगे। ए और बी ने क्या डिसाइड किया, they will share equally in future. तो अब करना क्या है, देखो जरा थर्ड क्वेश्चन का सॉल्यूशन यहां पे चेक करो। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सॉल्यूशन चेक करो, पार्टनर्स कौन कौन है इसमें, ए एंड बी, इनकी रेशियो क्या है, three by five and two by five. किसको एडमिट किया है, सी को, कितने के लिए, वन बाई फोर शेयर के लिए। हम पूरे फर्म की प्रॉफिट को वन मानते हैं, सी का घटा देते हैं वन बाई फोर, बचा कितना, थ्री बाई फोर। किसका है थ्री बाई फोर, ए का और बी का। वन में से वन बाई फोर घटा देंगे तो आएगा थ्री बाई फोर। ये किसका है, ए का और बी का। तो ए और बी इसको इक्वली शेयर करेंगे ऐसा लिखा है, तो यानी कि इस थ्री बाई फोर का इक्वली मतलब हाफ, ये ए ले लेगा, हाफ बी ले लेगा, और सी का तो है ही कितना, सी का तो है ही वन बाई फोर। वैसे हम क्या करते, इस थ्री बाई फोर को हम किस रेशियो में बांटते, नॉर्मली थ्री रेशियो टू में बांटते, लेकिन नहीं, क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको इक्वली बांट दो। तो ठीक है, जब क्वेश्चन कह रहा है कि इक्वली बांटना है तो इक्वली बांट दो, क्या प्रॉब्लम है। अब सुनो, सबके डिनोमिनेटर सेम होने चाहिए, इनके नीचे आठ है, एट है, तो हम सी के नीचे भी एट कैसे बनाएंगे, ऊपर भी दो से मल्टीप्लाई, नीचे भी, तो ये आ गया आपका three ratio three ratio two. ये आपका न्यू रेशियो है, ये आपका ओल्ड रेशियो है। अगर आपको सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालना है तो आप क्या करोगे, old ratio minus new ratio, simple आ जाएगा सेक्रीफाइसिंग Ratio. क्लियर है? हालांकि पूछा नहीं तो नई रेशियो पूछा है तो हमने यहाँ पे नई रेशियो निकाल लिया। कोई दिक्कत परेशानी है क्लास कमेंट्स में बता देना। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। मुझे काफी क्वेश्चन कराने हैं इसलिए मैं थोड़ा फटाफट करा रहा हूँ, आप लोग देख लीजिए एक बार ना। सबसे पहले एक बार लास्ट में एक छोटा सा क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। ये क्या लिखा है जरा लास्ट क्वेश्चन देखो। ए और बी पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो है three by five, two by five. किसको एडमिट किया है, सी को, और नई रेशियो भी दे दी इन्होंने, नई रेशियो। तो आपको निकालना क्या है, सेक्रीफाइसिंग Ratio. तो बोलो सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला क्या है, old ratio minus new ratio. तो सेक्रीफाइस हमेशा पुराने पार्टनर ही करेंगे, ठीक है। तो ये फोर तीन, अ, मतलब four three seven two nine, तो ये आ जाएगा ए और बी का sacrificing ratio, old ratio minus new ratio. LCM कितना आएगा, फोर्टी फाइव। देखो जिनको ये प्लस माइनस नहीं आते यार, इसको तुम कैसे भी सीखो, यूट्यूब पे सर्च करो कैसे फ्रैक्शन का प्लस माइनस करते हैं फ्रैक्शन में, वो करके सीखो, ये आपकी जिम्मेदारी है। मैं आपको ज़्यादा नहीं सिखा पाऊंगा बिकॉज ये क्लास तीसरी चौथी क्लास का काम है, प्लस माइनस तो आपको आना ही चाहिए। नौ तीस सत्ताईस बीस, सेवन अपॉन फोर्टी फाइव, ये आएगा ट्वेंटी, ये, ये भी आएगा क्लास फोर्टी फाइव नीचे, और अठारह माइनस पंद्रह, थ्री अपॉन फोर्टी फाइव, तो आएगा ratio seven ratio three. Simple. New ratio दे रखा है, ओल्ड रेशियो दे रखा है, सेक्रीफाइस Ratio निकालने के लिए क्या करोगे आप, ओल्ड में से न्यू रेशियो को माइनस कर दोगे, सिंपल आ जाएगा आपका सेक्रीफाइसिंग Ratio। आई होप कि ये चीज क्लियर हो गई होगी अब तक आपको। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। अब वीडियो पॉज करके क्वेश्चन को नोट कर लेना। चलो अब क्वेश्चन नंबर फोर, ये कुछ अच्छे क्वेश्चन हैं क्लास, आ, सिंपल केस के ही, इसलिए मैं इसे करा रहा हूँ। फोर्थ केस चेक करते हैं। एबीसी पार्टनर है, इनकी रेशियो है two to one, D admit हो रहा है न्यू पार्टनर के लिए, कितने के लिए, वन सिक्स के लिए। C will retain his original share. अब ये क्वेश्चन बच्चों को बड़ा परेशान करता है, बात को समझना।
ए बी सी रेशियो क्या है, two by five, two by five, one by five. बेचारे सी को पहले ही कम मिल रहा है वन बाई फाइव। अब डी एडमिट होने लगा, सी को डर लगा, सी कहता है भाई डी एडमिट होगा तो मेरा और कम हो जाएगा, मेरा तो पहले से कम है। तो सी कहता है भाई देखो मैं डी को एडमिट नहीं करूंगा। ए और बी कहते हैं भाई देख तू मना कर देगा तो डी एडमिट हो ही नहीं पाएगा, बिकॉज किसी भी नए पार्टनर के एडमिट के लिए सबकी सहमति चाहिए। तो सी कहता है मैं एक शर्त पे डी को एडमिट करूंगा, मेरा शेयर कम नहीं होना चाहिए, मैं अपना ओरिजिनल शेयर ही रखूंगा, मेरा शेयर कम नहीं होना चाहिए, तभी मैं डी को बिजनेस में एडमिट कर पाऊंगा। समझ रहे हो बात को? वो कहता है कि मेरा एक रुपए भी कम नहीं होना चाहिए शेयर, मेरा जितना पहले मिलता था, मेरे, मुझे पहले ही कम मिलता था, मुझे पहले ही कम मिल रहा था, अब आप उसे एडमिट करोगे मुझे और कम मिलेगा, तो मेरे को मेरा सेम शेयर चाहिए। हमने बोला ठीक है चलो आपको आपका सेम शेयर दे देंगे। चेक करो कैसे होगा इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो ये है क्वेश्चन नंबर फोर हमारे अपने एग्जाम्पल का सॉल्यूशन। देखो अब ए बी सी की जो रेशियो थी वो थी two by five, two by five, one by five. D admit हो गया, ठीक है, कितने के लिए, वन बाई सिक्स के लिए। तो पूरे फर्म की प्रॉफिट वन है, वन में से डी का हिस्सा घटा दो, कितना, वन बाई सिक्स। लेकिन इस क्वेश्चन में कह रहा है कि सी भी अपना ओरिजिनल शेयर रिटेन करेगा, तो जो सी का शेयर है वो भी ओरिजिनल शेयर होगा, तो यहां से आप माइनस कर दो, मतलब हम कहेंगे पूरे फर्म की प्रॉफिट ये रही, भाई ये लो डी, तुम नए पार्टनर हो, तुम्हारा वन बाई सिक्स है, तुम ये ले लो, और तुम जो सी हो, तुम्हारा जो, मतलब कि जो सी पार्टनर है तुम्हारा वन बाई फाइव है, तुम भी अपना वन बाई फाइव ले लो। अब जो बचेगा एलसीएम लेंगे thirty minus five minus six, तो ये कितना आएगा नाइनटीन। ये किसका है, अब सी को तो दे दिया आपने, ये सी का था, ये डी का था, तो अब जो बचेगा वो ए और बी का है। तो ए को कितना मिलेगा इस नाइनटीन बाई थर्टी का। अब सुनना अच्छे से, अब यहां गलती मत करना। अभी ए और बी की रेशियो क्या है, टू रेशियो टू, यानी two by four, two by four. आप काट के क्या कर सकते हो, one by two, one by two, यानी कि ए और बी का तो शेयर बराबर बराबर था ना, टू टू रेशियो हमेशा न्यूमरेटर से बनता है। तो ए और बी का जो रेशियो है अब ये नहीं है, अब ए और बी का रेशियो क्या है, टू टू, और टू टू का मतलब क्या होता है, वन रेशियो वन। तो इसका हाफ मिलेगा ए को, बी को भी मिलेगा नाइनटीन बाई थर्टी का हाफ, और सी का तो था ही one by five, one by five ही रहेगा सी का, और डी का कितना एडमिट हुआ है वन बाई सिक्स, तो ये आएगा कितना आपका nineteen by sixty, nineteen by sixty. अब देखो सबके लिए साठ आना चाहिए, इसे साठ कैसे बनाओगे, ट्वेल्व ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देना, ऊपर भी नीचे भी, ठीक है। यानी कि इसको साठ बनाना है, पांच को किससे मल्टीप्लाई करेंगे सोचो, पांच के पहाड़े में साठ कितनी बार में आता है, बारह, बारह पंचे साठ, और यहाँ पे आएगा टेन टेन, यानी कि टेन नीचे सिक्सटी आ जाएगा। अगर हम छह को टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्सटी आ जाएगा। तो नई रेशियो क्या आ गया, नाइनटीन नाइनटीन ट्वेल्व और टेन। तो आप क्या सीखने को मिले इस क्वेश्चन में कि कभी भी कोई पार्टनर रिटेन करना चाहेगा तो आप शुरू में उसका शेयर माइनस कर देना, बस इतना ही है, और बाकी जो बचेगा वो ए और बी में बांटना उन्हीं की रेशियो में, टू टू में। अब उस two by five, two by five मत करना, टू टू यानी कि कट जाएगा, one by one ratio one आ जाएगा। अगर आप टू टू ही लिखना चाहते हो तो two by four, two by four कर देना, बात बराबर है, टू बाई फोर बोलो चाहे वन बाई टू, बात वहां पे बराबर हो जाएगी। तो ये हो गया सिंपल केस के काफी सारे अलग अलग क्वेश्चन। तो सिंपल केस हमने पूरी तरीके से अच्छे से समझ लिया है सिंपल केस को। अब हम इसके बाद क्या करते हैं, सरेंडर केस पे आते हैं, ठीक है। चलो अब सरेंडर केस को समझने के लिए हम एक क्वेश्चन लेते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। फाइव हम बाद में करेंगे, अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं, सिक्स सीख लेंगे फाइव भी हो जाएगा। सिक्स में क्या लिखा है देखो जरा, ए बी पार्टनर्स हैं, रेशियो कितनी है three ratio two, they admit C. A surrender one by two यानी कि हाफ ऑफ हिज शेयर. अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर इस क्वेश्चन में कोई लाइन है या कोई वर्ड सेंटेंस है तो यही है वो, हिज शेयर. ए कहता है कि मैं अपने अपने हिस्से का, ऑफ हिज, अपने हिस्से का, किसका, अपने हिस्से का आधा किसको दूंगा, सी को। एंड बी कहता है मैं अपने हिस्से का एक चौथाई वन बाई फोर किसको दूंगा, सी को। आपको क्या निकालना है, नई रेशियो निकालना है। अब समझना जरा बात को, क्या इस क्वेश्चन में बोला है। देखो कैसे निकालते हैं हम लोग नई रेशियो। क्वेश्चन नंबर सिक्स का कर रहे हैं solution, question number six solution surrender case का। देखो अब मुझे बताओ आप ए बी का शेयर कितना है, अच्छे से देखना सरेंडर केस को। ए बी का शेयर है थ्री बाई फाइव और टू बाई फाइव, वो सी को एडमिट कर रहे हैं, ठीक है, सी को एडमिट कर रहे हैं, कितने के लिए नहीं पता जी, कितने के लिए नहीं पता, लेकिन ए जो है अपने हिस्से का, ऑफ का मतलब का, ठीक है, ऑफ का मतलब का, ऑफ हिज शेयर, अपने हिस्से का आधा, यानी कि जो बनेगा कितना, three by ten, three by ten, ये किसको दे रहा है, सी को मिल रहा है। तो सी के पास कितना आ गया, थ्री बाई टेन, किससे मिला, ए से, तो सी को ए से कितना मिल गया, थ्री बाई टेन। अब बी कहता है कि मैं अपने हिस्से का एक चौथाई जो कि बनेगा टू बाई ट्वेंटी, वो किसको दूंगा, सी को। तो सी के पास थ्री बाई टेन शेयर किससे मिल गया, ए से मिल गया। सी के पास टू बाई ट्वेंटी किससे मिल गया, बी से मिल गया। तो कुल मिला के सी के पास कितना हो गया, ट्वेंटी और टेन का एलसीएम आएगा twenty, six plus two eight by twenty. तो सी का हिस्सा कितना आ गया, एट बाई ट्वेंटी। सी ने ए से ले लिया थ्री बाई टेन, कैसा आया थ्री बाई टेन, ए के हिस्से का आधा, तो ए का हिस्सा कितना है three by five, three by five का आधा कितना होता है थ्री बाई टेन, प्लस बी के हिस्से का एक चौथाई one by four, two by twenty, जो कि बनेगा आपका एट बाई ट्वेंटी। आप चाहो तो इसको टू बाई ट्वेंटी को काट के वन बाई टेन भी लिख सकते हो, और इस एट बाई ट्वेंटी को अगर आप काट दो तो ये आएगा फोर, ये आएगा टेन, फिर ये आ जाएगा टू, ये आ जाएगा फाइव, ठीक है, टू अपॉन फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया पूरा सी का शेयर। तो सी का शेयर तो हमको यहाँ पे देखो ये मिल गया सी का शेयर यहाँ पे। अब हम कैलकुलेट करते हैं, सुनो मेरी बात, ए और बी ने तो सी को दे दिया, ए और बी ने सी को दे दिया, तो remaining share of A, A का रिमेनिंग शेयर कितना बचेगा, तो ए के पास था कितना थ्री बाई फाइव, कितना दे दिया थ्री बाई टेन, दिया तो ये है ना, ए के पास था कितना चेक करो ऊपर, ए के पास कितना था थ्री बाई फाइव, दिया कितना थ्री बाई टेन, तो अभी ए के पास कितना बचा, ये आएगा टेन, सिक्स माइनस थ्री यानी कि थ्री बाई टेन बचा। बी के पास था कितना पहले टू बाई फाइव, कितना दे दिया टू बाई ट्वेंटी, तो एलसीएम ट्वेंटी आएगा, पाँच चौके बीस, ये आठ आएगा, eight minus two, six by twenty, ठीक है। और सी के पास कितना है, यहाँ पे टू बाई फाइव है, सी के पास कितना है, टू बाई फाइव। तो सबको ट्वेंटी, सबको एक काम करते हैं, टेन टेन बना लेते हैं सबको, तो ये कट जाएगा यहाँ पे, आप सबको ट्वेंटी ट्वेंटी बना सकते हो, एक ही बात है। तो ये आ गया थ्री बाई टेन, ये भी थ्री बाई टेन है, और इसको दो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा फोर बाई टेन। तो रेशियो क्या बन जाएगा, थ्री थ्री और फोर, रेशियो हमेशा न्यूमरेटर से बनता है, three by ten, three by ten और फोर बाई टेन। तो इनकी रेशियो जो आएगी वो आएगी three ratio three ratio four. तो ये आ गई नई रेशियो, ठीक है। तो सरेंडर केस में कुल मिला के क्या होता है, पहले आप मल्टीप्लाई करते हो फिर माइनस करते हो। सरेंडर में पहले मल्टीप्लाई करते हो कि भाई तुमको कितना शेयर देना है और तुमको देने के बाद कितना बचा, माइनस करके आप इस तरीके से इसको कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर हो गई बात यहां तक? तो इस तरीके से आप नई रेशियो जो है निकाल लोगे, ए बी और सी का नई रेशियो आ जाएगा। क्लियर है यहां तक? ये हो गया आपका सरेंडर केस। सरेंडर केस में ध्यान रखना, पहले मल्टीप्लाई होता है फिर माइनस होता है, ठीक है। अब हम चलते हैं एक्वायर केस पे। सरेंडर हो चुका है, अब हम एक्वायर केस पे चलते हैं और उसके लिए भी क्वेश्चन देखेंगे एक्वायर केस के लिए। एक्वायर केस हम देख लेते हैं, कहीं ना कहीं लिखा होगा, ये रहा। एक्वायर कह लो या टेक्स कह लो, एक ही बात है, एक्वायर कहो चाहे टेक्स। अब देखो टेक्स में कभी भी ऑफ his नहीं लिखा रहेगा, समझ रहे हो बात को। उसमें फ्रॉम, टेक में देखो जो एक्वायर है, सरेंडर या गिव्स, एक्वायर और टेक्स में फ्रॉम लिखा रहता है, फ्रॉम his share. Check करो, रवि और मुकेश दो पार्टनर हैं, इनकी रेशियो सेवन रेशियो थ्री। अशोक को एडमिट किया थ्री बाई सेवन के लिए, which he takes two by seven from Ravi, one by seven from Mukesh. आप समझना, अशोक कितने के लिए आ रहा है, थ्री बाई सेवन के लिए। थ्री बाई सेवन में से टू बाई सेवन वो रवि से लेगा और वन बाई सेवन मुकेश से लेगा। Two by seven plus one by seven कितना आता है, थ्री बाई सेवन। कहीं भी ऑफ नहीं लिखा है, आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, फ्रॉम का मतलब माइनस। तो यहाँ पे डायरेक्ट माइनस होगा, यहाँ कोई मल्टीप्लीकेशन नहीं होगी। इस सिचुएशन में क्या करोगे आप, डायरेक्ट माइनस करोगे, ठीक है, डायरेक्ट माइनस, कोई मल्टीप्लीकेशन नहीं होगा, सीधा क्या करना है आपने, उसको माइनस कर देना है। चेक करते हैं क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर है अपना सेवन, सॉल्यूशन। रवि और मुकेश, वीडियो लेंदी होगी क्योंकि ये एजुकेशन की वीडियो है, मैं चाहता हूँ टॉपिक जल्दी कवर हो आपका, ठीक है, आप भी यही चाहते हो तो यार इसे पढ़ना और मेरे लिए इस वीडियो को अपने क्लास ट्वेल्थ के जितने भी बच्चे हैं उनको शेयर करना और उनसे पूछना कि वो ट्यूशन स्कूल में इतना पैसा खर्च तो कर रहे हैं, क्या उनको ऐसी क्वालिटी मिल रही है? अगर इसको फ्री में ऐसी क्वालिटी मिलती है तो क्या जरूरत है कहीं आपको पैसा खर्च करने का। प्रॉमिस करता हूं आपके साथ पेपर के एंड तक रहूंगा, एग्जामिनेशन तक आपकी मदद करूंगा। रोज मेरा चैनल खोलो, मैं रोज काम करता हूं, I am serious about my channel, okay, so don't worry and no need to invest extra money anywhere in tuition. चलो अभी इन्होंने किसको एडमिट कर लिया, अशोक को, कितने के लिए, थ्री बाई सेवन के लिए। तो रवि के पास था सेवन बाई टेन, रवि से कितना ले लिया उसने, टू बाई सेवन। मुकेश के पास कितना था, मुकेश के पास था थ्री बाई टेन, कितना ले लिया उसने मुकेश से, वन बाई सेवन, ओके।
और अशोक के पास तो पहले से ही कितना है, थ्री बाई सेवन है। तो ये हो गया पूरा का पूरा क्वेश्चन खत्म। रवि से माइनस, मुकेश से माइनस, सिंपल। अक्वायर केस में क्या होता है, सिंपल माइनस करना है, अक्वायर टेक्स में सिंपल माइनस। तो ये एलसीएम कितना आएगा, यहाँ पे एलसीएम आएगा seventy, forty nine minus twenty, twenty nine upon seventy, यहाँ पे आएगा सेवेंटी। कैलकुलेशन देखो आपकी अच्छी होनी चाहिए, बिकॉज यार बहुत सारे बच्चों को ना आता नहीं कैलकुलेशन करना, ये या गलती करते हैं तो यार उसको सुधारो, ये कोई ज़्यादा डिफिकल्ट काम नहीं है। अब सत्तर कैसे बनाऊं बोलो, थ्री बाई सेवन को सत्तर कैसे बनाएं, थ्री बाई सेवन को ऊपर भी टन नीचे भी टन आ जाएगा thirty upon seventy. So new ratio is twenty nine, eleven और थर्टी। ओके, तो इस तरीके से नई रेशियो की कैलकुलेशन हम लोगों ने कर लिया सरेंडर केस, अक्वायर केस में और सिंपल केस में। सरेंडर में मल्टीप्लाई करके माइनस करते हो, अक्वायर में डायरेक्ट माइनस करते हो। अब हम इसके अलावा कुछ और अच्छे क्वेश्चन इसी के देख लेते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन तो हो गया सेवन, स्क्रीनशॉट ले लिया करो क्वेश्चन का अगर आप नहीं नोट कर पाते साथ साथ में। अब आते हैं एट्थ क्वेश्चन पे, ठीक है। चलो अच्छे से पढ़ो जरा एट्थ क्वेश्चन। हर टाइप का क्वेश्चन रखा है इसके अंदर। एक्स और वाई पार्टनर्स हैं किसी फर्म में और उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितनी है, three ratio two. Z admit करता है कितने के लिए, वन बाई फोर्थ शेयर के लिए। Z takes his share from X and Y in ratio two ratio one. अब जेड अपना शेयर एक्स और वाई से ले रहा है टू रेशियो वन में। समझना बात को, जेड अपना शेयर मतलब मेरा जो शेयर है ना, मैं दोनों से बराबर बराबर नहीं ले रहा। क्वेश्चन कल को ये भी बोल सकता है कि जेड अपना शेयर दोनों से बराबर बराबर ले रहा है, तो जेड का शेयर कितना है बोलो, वन बाई फोर। बराबर बराबर कितना होगा, बराबर मतलब आधा आधा, तो वन बाई फोर का आधा कितना होता है, टू बाई फोर नहीं होता, वो डबल होता है। वन बाई फोर का आधा कितना होता है, वन बाई एट, तो वन बाई एट घटा दो एक्स से, वन बाई एट घटा दो वाई से, सिंपल बात, पता पड़ जाएगा एक्स वाई और जेड तीनों का कितना कितना है। लेकिन इस क्वेश्चन में हाफ ही तो नहीं बोल रहा, बोल रहा है टू रेशियो वन में ले रहा है। तो जेड का जो भी शेयर है, देखो जेड का जो, जो भी शेयर है वो टू रेशियो वन में ले रहा है। तो क्वेश्चन नंबर एट सॉल्यूशन चेक करो, चेक करो सॉल्यूशन फटाफट। तो कौन कौन पार्टनर्स हैं यहाँ पे, एक्स एंड वाई पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो कितनी है, three by five, two by five. इन्होंने किसको एडमिट कर लिया है, जेड को एडमिट किया है। कितने के लिए एडमिट किया है, वन बाई फोर्थ शेयर के लिए। और इस वन बाई फोर को वो एक्स और वाई से ले रहा है किस रेशियो में, टू रेशियो वन में। तो वन बाई फोर का टू बाई थ्री, देखो टू रेशियो वन का मतलब क्या होता है, two by three one by three ना, तो इस वन बाई फोर का टू बाई थ्री एक्स से लेगा और वन बाई थ्री वो किससे लेगा, वाई से। तो एक्स से कुल मिला के लेगा टू बाई ट्वेल्व और वाई से कितने लेगा, वन बाई ट्वेल्व। अगर आप इन दोनों फिगर को ऐड करोगे तो भी ये कितना बनेगा आपका, वन बाई फोर ही बनेगा। मतलब कि जेड ने अपने हिस्से के दो टुकड़े कर दिए, ठीक है, मतलब कि एक टुकड़ा है टू बाई ट्वेल्व, एक है वन बाई ट्वेल्व। तो घटा देंगे इससे, टू बाई ट्वेल्व इससे घटा दो, वन बाई ट्वेल्व इससे घटा दो, एलसीएम कितना आएगा बताओ जरा, सिक्सटी। तो ये आएगा five, thirty six minus ten, twenty six upon sixty, ये आएगा sixty, twenty four minus five, nineteen upon sixty, और जेड का वन बाई फोर है। तो अब फोर को सिक्सटी कैसे बनाएंगे, ऊपर भी फिफ्टीन और नीचे भी फिफ्टीन, तो फिफ्टीन अपॉन सिक्सटी, तो ये आएगा ट्वेंटी सिक्स, नाइनटीन और फिफ्टीन। ये नई रेशियो आ गई, समझ गए बात को। तो कल को कोई भी रेशियो कर चेंज कर सकता है, कल को कोई भी रेशियो में चेंज कर सकता है ये, कि टू रेशियो वन की जगह वन रेशियो वन में ले रहा है दोनों से, थ्री रेशियो टू में ले रहा है दोनों से, कुछ भी बोल सकता है। अब इस क्वेश्चन में हम सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकाल लेते हैं। फॉर्मूला क्या है, old ratio minus new ratio. तो यानी कि जेड अपना हिस्सा एक्स और वाई से किस रेशियो से ले रहा है class, equal, sorry two ratio one से। तो जेड के हिस्से का टू बाई थ्री, जेड के हिस्से का वन बाई थ्री निकालेंगे और दोनों को माइनस कर देंगे, एक्स का एक्स में से और वाई का वाई में से। तो ओल्ड रेशियो कितना है थ्री बाई फाइव, न्यू कितना है ट्वेंटी सिक्स अपॉन, इन सब की टोटलिंग करो, ये पूरा सिक्सटी आ रहा है, ठीक है। तो ये सिक्सटी आ जाएगा, thirty six minus twenty six, ten by sixty, ये एक्स का आ गया सेक्रीफाइसिंग शेयर। और वाई का क्या करेंगे, ओल्ड रेशियो कितना है टू बाई फाइव, न्यू कितना है नाइनटीन बाई सिक्सटी, तो ये आ जाएगा sixty, twenty four minus nineteen, five upon sixty. तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या आ गया टेन रेशियो टू। अगर आप यहाँ पे थोड़ा एनालिसिस करो तो टेन रेशियो टू का मतलब क्या होता है फाइव रेशियो वन। तो फाइव रेशियो वन क्या आ गया, इसका सेक्रीफाइसिंग शेयर आ गया कि इसने सेक्रीफाइस कितना किया है फाइव, इसने सेक्रीफाइस किया है आ, मतलब कि एक सेकंड एक सेकंड, हाँ इसने सेक्रीफाइस, एक सेकंड हमें क्या लिख दिया, एक सेकंड एक सेकंड, यही तो थोड़ा गलती हो जाती है ना। देखो ये आएगा टेन रेशियो फाइव यानी कि टू रेशियो वन है ना, ये टेन है ये फाइव है, मैंने मिस्टेक कर दिया था उसके लिए सॉरी। ये आ गया टेन, ये आ गया फाइव, तो रेशियो क्या आ गया two ratio one. Two ratio one में क्या किया था एक्स ने, सॉरी जेड ने टू रेशियो वन में दोनों से लिया था, तो सेक्रीफाइस भी किस रेशियो में करेंगे, टू रेशियो वन में ही तो करेंगे। सीधी सी बात है, सीधी सी बात है, नया पार्टनर आपसे जिस रेशियो में लेगा आप उसी रेशियो में तो सेक्रीफाइस करोगे। उसने मुझसे दो लिया तो मैंने भी तो उसको दो दिया, तो यही रेशियो सेम ही आनी है। तो इस तरीके से क्लास हमने सारा क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया, हमारा पूरा topic surrender case, normal case, acquire case सब कंप्लीट है। सिंपल केस में ओल्ड रेशियो जो है वो सेक्रीफाइसिंग के बराबर होता है। एक आखिरी क्वेश्चन करें क्लास, क्वेश्चन नाइन, इसके साथ हमारा पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा। नाइन क्वेश्चन जरा चेक करो। नाइन क्या है, एक्स और वाई पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो कितनी है थ्री रेशियो टू, और उन्होंने एडमिट किया जेड को। अब सुनो सुनो सुनो, एक्स सरेंडर या गिव्स एक ही बात है, one third of his share, एक्स अपने हिस्से का एक तिहाई दे देता है, जबकि Y gives one tenth from his share. अब इस यहाँ पे ये लिखा है फ्रॉम, मतलब कि डायरेक्ट माइनस, ये लिखा है ऑफ़िस, पहले मल्टीप्लाई और फिर माइनस, ठीक है। तो क्वेश्चन देखो क्या होगा, ये लिखा है यानी कि आधा केस सरेंडर केस का है जहाँ पे ऑफ हिज शेयर लिखा है, और आधा केस क्या है अक्वायर केस का। आप बोलो सर गिव्स लिखा है, बेटा गिव्स और गिव्स से मतलब नहीं है, फ्रॉम हिज शेयर मतलब डायरेक्ट माइनस होगा। तो लाइन को ढंग से पढ़ना क्वेश्चन की, कई बार मिस्टेक भी हो जाती है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, एक्स और वाई रेशियो कितनी है, three by five, two by five. अब एक्स ने क्या किया, अपने हिस्से का वन थर्ड, एक्स ने अपने हिस्से का वन थर्ड जो कितना बनेगा वन बाई फाइव ही बनेगा, किसके फेवर में दे दिया बताओ जरा, जेड के फेवर में। तो जेड को एक्स ने कितना दिया कुल मिला के वन बाई फाइव दे दिया, समझ रहे हो बात को, वन बाई फाइव दे दिया। अब वाई ने क्या किया, अपने हिस्से, वाई ने सीधे अपने हिस्से से कितना दे दिया यहाँ पे, वाई ने दे दिया अपने हिस्से से one by ten. Z X ने अपने हिस्से का एक तिहाई निकाल के दिया उसको, जबकि वाई ने सीधा वन बाई टेन दे दिया। तो अगर हम एलसीएम ले लें तो यहाँ पे two plus one three by ten जो है ये जेड का शेयर आ जाएगा। अब एक्स के पास रिमेनिंग कितना शेयर बचा, एक्स के पास था कितना बोलो थ्री बाई फाइव, कितना दे दिया एक्स ने वन बाई फाइव, तो कितना बचा एक्स के पास अब टू बाई फाइव। वाई के पास था कितना टू बाई फाइव, वाई ने सीधा कितना दे दिया इसको वन बाई टेन, तो एलसीएम किस, कितना आएगा इसका टेन आएगा। तो यहाँ फाइव टू जा ten, four minus one three by ten, और जो जेड है उसका तो है ही कितना, इसका तो थ्री बाई टेन आपने लिखा ही हुआ है देखो यहाँ पे थ्री बाई टेन, ठीक है, ये आ गया थ्री बाई टेन। अब हम एक्स वाई जेड की रेशियो बना लेंगे, पर प्रॉब्लम यह है कि सबके नीचे दस है, यहाँ पाँच है, दस कैसे बनाओगे, ऊपर भी मल्टीप्लाई, दो से नीचे भी मल्टीप्लाई, मुझे डिनोमिनेटर को बराबर करना है, ऊपर चाहे कोई भी फिगर हो जाए। तो four ratio three ratio three, आ गई नई रेशियो एक्स वाई जेड की, four three three, four ratio three ratio three. Okay, तो इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन भी हो गया, जहां पे एक में आप मल्टीप्लाई किया फिर आपने माइनस किया, लेकिन वाई में आपने डायरेक्ट माइनस कर दिया क्योंकि फ्रॉम हिज शेयर लिखा हुआ है। हर टाइप का क्वेश्चन मैंने कवर कर दिया क्लास दोस्तों, आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। इसको आपने शेयर करना है अपने सारे के सारे दोस्तों को कि भाई इस तरीके से क्वेश्चन देखो पढ़ाई चल रही है। इसके बाकी चैप्टर्स के क्वेश्चन भी हम लोगों ने करा रखे हैं आपको, fundamental, change in PSR, goodwill, goodwill, NPO, सबके line by line videos cover है। तो आप चैनल पे जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट मिल जाएगा क्लास ट्वेल्थ के अकाउंट्स का, economics का और बीएसटी का, सब कुछ देखो लाइन बाय लाइन। और मैं आगे भी ऐसी वीडियोस लाता रहूंगा। मुझे कमेंट सेक्शन में प्लीज बताना आपको वीडियो कैसा लगा। छोटा सा क्वेश्चन आपके होमवर्क दे रहा हूं क्लास यहाँ पे, और क्वेश्चन फाइव, पीक्यू पार्टनर्स है, इनकी रेशियो थ्री रेशियो टू, इन्होंने एडमिट किया किसको, आर को, who acquire one fifth of his share from P. तो आर का जो भी हिस्सा है, आर का हिस्सा कितना है लास्ट में लिखा हुआ है यहाँ पे क्लास, यहाँ पे आर शेयर है, ठीक है, गलती है, मिसप्रिंट है, ठीक कर लो।
आर शेयर कितना है? वन बाई फाइव, तो आर इस वन बाई फाइव का वन बाई फाइव जो कि वन बाई ट्वेंटी फाइव बन रहा है वो किससे लेगा? पी से। तो पी से घटा देना वन बाई ट्वेंटी फाइव, नया शेयर पी का निकल आएगा। और फोर बाई फाइव, इस वन बाई फाइव का फोर बाई फाइव जो कि बनेगा फोर बाई ट्वेंटी फाइव, वो किससे लेगा? क्यू से। तो क्यू से घटा देना और तीनों की रेशियो मिला के निकाल देना न्यू रेशियो। ये कुछ ऐसा ही क्वेश्चन है जैसा हम लोगों ने अभी क्वेश्चन नंबर एट नहीं किया, एट क्वेश्चन देखो जरा, एट क्वेश्चन यहाँ पे रेशियो क्या है, मतलब कि Z take his share from X and Y in ratio two ratio one. वहां पे यही चीज बदल गया है देखो फाइव क्वेश्चन में कि वन बाई फाइव और फोर बाई फाइव कुल मिला के वन रेशियो फोर में आर जो है अपना हिस्सा ले रहा है किससे? पी और क्यू से। तो ये हो गया पूरा का पूरा question. Bye bye, take care. उम्मीद है आप कमेंट सेक्शन में जरूर मुझे बताओ कैसा लगा वीडियो आपको। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या कंटिन्यू करेंगे। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो और कंपार्टमेंट भी दे रहे हो, चाहे कोई भी ट्वेल्थ का स्टूडेंट हो, प्लीज सीबीएसई आईसीएसई जो भी बोर्ड के हो आप, स्टेट बोर्ड के, इसको प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। ये चैनल आप ही लोगों के लिए आपको बहुत बेनिफिट देगा, सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन से लेकर आपकी पढ़ाई तक। बाय बाय, टेक केयर, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।